हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए पेंडोरा प्रोजेक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ। यहाँ पे अगर पेंडोरा प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाता है Decentralized Ecosystem, जहाँ पे आपको मिलता है ड्यूअल टोकन मॉडल, और उसके अलावा यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा इंसेंटिव स्ट्रक्चर मिल जाता है ट्रेडर्स और फार्मर्स के लिए। तो गाइस ये पूरा प्रोजेक्ट कैसे वर्क करता है और इसके अलावा यहाँ पे उनका अभी एयरड्रॉप भी चल रहा है, तो कैसे आप उसके पार्टिसिपेट कर सकते हो और कैसे आप यहाँ पे फ्री में पीएसआर टोकन को ले सकते हैं, उन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में ये वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो प्रोजेक्ट के रिलेटेड सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ पेंडोरा प्रोजेक्ट के बारे में, और उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप उनके यहाँ पे एयरड्रॉप वगैरह में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और क्या आपको यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं। तो सबसे पहले गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे उनका एयरड्रॉप चल रहा है, तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है पैनो ड्रॉप और यहाँ पे लिखा है गेट पीएसआर टोकन, यानी कि गाइस आप बिल्कुल फ्री में ये पीएसआर टोकन को ले सकते हैं, वो जब एक्सचेंज पे लिस्ट होगा उससे पहले। और वो कैसे आपको मिलेगा तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल ये लोग इतने टोकन को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं एमोंग 5000 लकी विनर्स। तो यानी कि और ये जो पूरा होगा वो first come first serve basis के ऊपर होगा, तो वो कैसे आप पार्टिसिपेट करते हो उसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके अलावा गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो उनका ऑडिट है यानी कि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑडिट है वो ऑलरेडी यहाँ पे पैक्स स्किल के थ्रू यहाँ पे उन लोगों ने सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया है और आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आप उनका पूरा यहाँ पे जो उनका पेंडोरा का प्रोटोकॉल है उसका आप यहाँ पे smart contract audit report checkout कर सकते हैं। तो गाइज अगर आप चाहो तो यहाँ से आप डायरेक्टली ऑडिट रिपोर्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप ट्विटर के ऊपर जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी उनका पेंडोरा का बग बाउंटी प्रोग्राम भी चल रहा है और उन्होंने यहाँ पे टीम अप किया हुआ है हैकन प्रूफ के साथ में। और वो देख सकते हैं आपकी यहाँ पे आप यहाँ पे अगर आपको रिवॉर्ड चाहिए तो आप यहाँ पे 50,000 वर्थ ऑफ डॉलर का यहाँ पे आप रिवॉर्ड भी ले पाओगे अगर आप यहाँ पे उनको बग्स को यहाँ पे रिपोर्ट करते हो तो। अगर आपको उसके बारे में डिटेल में जानना है तो वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ, यानी कि गाइज ये जो उनका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्रोटोकॉल है वो बिल्कुल यहाँ पे सेफ है। उसके अलावा गाइज अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली पेंडोरा क्या है उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ उनके यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले पेज के ऊपर और आपको यहाँ पे बताता हूँ कि यहाँ पे बेसिकली पेंडोरा आपको क्या देता है। पेंडोरा आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है the highest paying DEX in the DeFi space. यहाँ पे गाइस जो फायदा है वो यहाँ पे ट्रेडर्स को भी होता है, फार्मर्स को भी होता है और जो यहाँ पे एनएफटी ओनर्स हैं उनको भी यहाँ पे फायदा होता है। आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे लिखा है Pandora takes prides in being the highest paying DEX in the DeFi space, यानी कि गाइस जो डीफाई स्पेस है उसमें यहाँ पे पेंडोरा है वो क्लेम करता है कि यहाँ पे हाईएस्ट पेइंग डेक्स है। यहाँ पे जो उसका इंसेंटिव है वो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मिलता है और हर एक यूज़र्स के लिए यहाँ पे मिलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे अगर आप ट्रेड करते हो तो भी आपको यहाँ पे रिवॉर्ड मिलता है, फार्मिंग करते हो तो भी रिवॉर्ड मिलता है और जो एनएफटी फार्मर्स है उनको भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा बेनिफिट होता है। यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको उनका एक प्रोमो वीडियो मिल जाता है जहाँ पे बेसिकली उनका जो ऑल इंक्लूसिव रिवॉर्ड सिस्टम है वो आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइज ये चाहो तो आप ये सभी वीडियो को यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइज अब मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके अलावा गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे यहाँ पे चीज़ें मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो, ट्रेड कर सकते हो, पेंडोरा वर्स मिल जाता है आपको, उनका आईडीओ लॉन्च पैड मिल जाता है, एनएफटी मार्केट प्लेस मिल जाता है और जैकपॉट मिल जाता है। तो ये सभी के बारे में मैं आपको यहाँ पे वन बाय वन सभी के बारे में बता देता हूँ। गाइज अगर आप यहाँ पे ट्रेड के ऊपर जाते हैं तो ऑफकोर्स यहाँ पे उनका अभी प्लेटफॉर्म लाइव नहीं हुआ है, तो यहाँ पे सभी जगह पे यहाँ पे आपको कमिंग सून दिखेगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे इन सभी के बारे में जानना है तो आप सिंपली यहाँ पे उनके डॉक्यूमेंट वाले पेज के ऊपर जाइए तो आपको यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे पता चल जाएगी। आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे अगर सबसे पहले यहाँ पे उनके टोकन की बात करूँ तो वो है पेंडोरा स्पिरिट यानी कि पीएसआर टोकन। यहाँ पे अगर टोकन टिकर की बात करूँ तो वो है पीएसआर और टोकन नेम की बात करूँ तो वो है पेंडोरा स्पिरिट। टोटल सप्लाई आप देख सकते हैं वो है ओनली 10 मिलियन टोकन्स और उनका यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस अभी उन लोगों ने यहाँ पे अनाउंस नहीं किया है। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पीएसआर की यूटिलिटी है वो कितनी बड़ी है। आप देख सकते हैं गाइस ये जो पीएसआर की यूटिलिटी है वो फेज़ वन की अगर बात करूँ यानी कि जो अभी इनिशियल स्टेज पे ये लोग यूज़ करेंगे तो उसमें बहुत सारी जगह पे ये यूज़ होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पे स्टेकिंग करते हैं पीएसआर का तो यहाँ पे आप अदर टोकन यहाँ पे अर्न कर पाओगे। उसके अलावा आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे paying red bots upgrade fees यानी कि गाइज यहाँ पे अपग्रेड करने पे भी आप यहाँ पे इसको यूज़ कर पाओगे। जैकपॉट का जो पे आउट होगा वो भी आपको मिलेगा पीएसआर के अंदर। उसके अलावा अगर आप पेंडोरा मार्केट जो उनका है उसके ऊपर अगर आप एनएफटी को परचेस करते हैं तो भी आपको यहाँ पे पीएसआर की ज़रूरत पड़ेगी। उसके अलावा आप यहाँ पे पेंडोरा उसके अलावा आप यहाँ पे पेंडो मार्केट के ऊपर कमीशन फी के भी आपको यहाँ पे पीएसआर टोकन चाहिएगा। तो ये कुछ आपको यहाँ पे फेज़ वन की यूटिलिटी है। और उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे फेज़ टू की बात करूँ तो ये लोग यहाँ पे वोटिंग को भी इंट्रोड्यूस करने वाले हैं जिसमें आपको पीएसआर चाहिएगा टोकन। उसके अलावा यहाँ पे जो उनका आईडीओ लॉन्च पैड होगा, अगर आपको नए टोकन्स को बाय करने हैं तो भी आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा पीएसआर की। उसके अलावा ये लोग अपना लॉटरी भी इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, तो इन सभी जगह पे यहाँ पे ये जो पेंडोरा टोकन है वो आपको यहाँ पे हेल्प करेगा। अगर गाइज आप नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा आपको यहाँ पे उनका पता चल जाएगा। और अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका टोकनॉमिक्स देखने के लिए मिल जाता है।
टोकोनॉमिक्स जैसे कि मैंने आपको बताया, टोटल सप्लाई जो कि है उनका 10 मिलियन और माइनिंग मैकेनिज्म तो हम 100% ये लोग यहाँ पे प्री माइंड कर लेंगे, यानी कि गाइस उसके बाद में यहाँ पे कोई भी टोकन नया यहाँ पे ऐड नहीं होगा। उसके बाद में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे पब्लिक सेल के लिए कितना है, तो वो पूरा आप यहाँ पे कलर वाइज यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो 3% टोकन है वो है पब्लिक सेल के लिए, 32% है यहाँ पे कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड रिवॉर्ड्स के लिए, 15% यहाँ पे रखा है प्रोटोकॉल ग्रोथ और पार्टनरशिप डेवलपमेंट के लिए, 15% for the team, 15% for the ecosystem fund, 10% ये लोग लिक्विडिटी के लिए रखा है और यहाँ पे जो बैलेंस 10% है उसको रखा है जैकपॉट के लिए। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे उन लोगों ने अपना टोकनॉमिक्स को यहाँ पे अलॉट किया है। अगर गाइज आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पूरा आप यहाँ पे चार्ट के थ्रू भी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ पे आपको एक बाय वन बाय वन जो यहाँ पे सभी फीचर्स है उन सभी के बारे में मैं यहाँ पे बता देता हूँ। आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे आपको सभी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे अगर आप इनिशियल सेटअप के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे आपको बेसिक सी गाइड मिल जाती है कि कैसे आप यहाँ पे स्वैप वगैरह कर सकते हैं, तो उन सभी के बारे में आपको ज़रूर यहाँ पे पता होगा। उसके बाद में गाइज अगर आप यहाँ पे स्वैप के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ वीडियो ट्यूटोरियल मिल जाता है। यानी कि गाइज जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे अगर ट्रेड के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे जैसे अलग अलग डेक्सिस में होता है स्वैप और लिक्विडिटी, यानी कि बेसिकली गाइस स्वैप की बात करूँ तो यहाँ पे आप अपने टोकन को स्वैप कर पाओगे और लिक्विडिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आप लिक्विडिटी को प्रोवाइड कर पाओगे। उसके अलावा गाइज यहाँ पे आपको अर्निंग के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है farms, pools and trade mining. Farms जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि अगर आप यहाँ पे लिक्विडिटी को प्रोवाइड करते हैं तो आपको एलपी टोकन्स मिलते हैं और उसके बाद में उसको आप यहाँ पे स्टेक वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाता है पेंडोरावर्स, उसमें आपको मिल जाता है पेंडोवर्स और उसमें आपको क्या मिलता है तो पेंडोवर्स के बारे में अगर आप यहाँ पे जानना चाहो तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे पूरा आपको यहाँ पे डिटेल में पता चल जाएगा। सबसे पहले गाइस यहाँ पे अगर पेंडो बॉक्सेस की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेंडी बॉक्स को इन लोगों ने यहाँ पे क्लासीफाइड किया है 6 लेवल्स के अंदर और आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Pando box are classified into 6 levels, open it to get yourself a droid bot at a random level. यानी कि गाइस अगर आप इसको ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पे एक मिलेगा ड्रॉइड बॉट और वो आपको रैंडमली मिलेगा और उसको आप अगर चाहो तो उसको पेंडो मार्केट के ऊपर आप सेल भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ड्रॉप रेट है वो कौन सा है तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर पेंडो बॉक्स लेवल 1 की बात करूँ तो यहाँ पे जो ड्रॉप रेट है वो है 90% का। यानी कि गाइस जैसे जैसे यहाँ पे आप लेवल को आगे बढ़ोगे वैसे वैसे यहाँ पे जो ड्रॉप ले ड्रॉप रेट है वो काफ़ी यहाँ पे कम हो जाएगा। यहाँ पे अगर लेवल 6 की बात करूँ तो यहाँ पे वो जो ड्रॉप रेट है वो है ओनली 0.1% का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पेंडो बॉक्सेस है वो यहाँ पे लिमिटेड क्वांटिटी में है और यहाँ पे जो दो टोकन है जो कि है P S R and pen token, वो यहाँ पे आप पेड कर पाओगे क्राफ्टिंग फीस के लिए, जो कि यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको उनका कंसेप्ट देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आप कैसे क्राफ्ट कर सकते हैं पेंडो बॉक्स के, उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्राफ्ट करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे पेमेंट मेथड को चूज करना पड़ेगा। तो वो आप कैसे कर पाओगे, तो आप देख सकते हैं आप यहाँ पे या फिर कर सकते हैं पेन टोकन के साथ में, या फिर आप कंबाइनली भी कर पा, कर पाओगे with PEN and PSR token. और उसके बाद में आपको सिंपली क्राफ्ट नाउ के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में आप यहाँ पे अप्रूव करके यहाँ पे आपको यहाँ पे एक पेंडो बॉक्स मिल जाएगा जिसमें ऊपर आपको जिसको आप यहाँ पे ओपन कर पाओगे। और उसके बाद में यहाँ पे आप ओपन कैसे करोगे पेंडो बॉक्स को, तो उसके लिए बारे में यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि मैंने गाइज आपको बता दिया कि यहाँ पे आपको सबसे पहले क्राफ्ट करना है और उसके बाद में आप यहाँ पे अगर इन्वेंटरी में जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा पेंडो बॉक्सेस और उसके बाद में आपको यहाँ पे क्या मिलेगा ओपन बॉक्स के अंदर, तो वो आप पूरा यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद में गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे कंफर्मेशन आपको मिल जाएगा और उसके बाद में यहाँ पे आपको जो ड्रॉइड बॉट मिलेगा उसमें आपको क्या मिलेगा तो वो पूरा आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का कंसेप्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो अब मैं गाइज यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ ड्रॉइड बॉट्स के ऊपर और आप देख सकते हैं जो एवरी ड्रॉइड बॉट है वो यहाँ पे यूनिक है और वो यहाँ पे जनरेट होता है रैंडमली विद डिफरेंट लेवल्स। आप देख सकते हैं इसको यहाँ पे उन लोगों ने डिवाइड किया है नाइन लेवल्स के अंदर, यानी कि level one to level nine to measure the power of droid bots. Each droid bot has its own mine power determined by its level, यानी कि गाइस जितना यहाँ पे उसका लेवल होगा उतना ही यहाँ पे उसका माइनिंग पावर उसका ज़्यादा होगा और जितना उसका यहाँ पे पावर ज़्यादा होगा उतना ही यहाँ पे आपको ज़्यादा स्टेकिंग रिवॉर्ड्स मिलेगा। तो आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे आपको कैसे ड्रॉइड बॉट मिलेगा, तो वो पूरा मेथड आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप यहाँ पे चाहो तो डायरेक्टली आप ड्रॉइड बॉट को पेंडो मार्केट से बाय कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे मेथड टू यानी कि आप पेंडो बॉक्स जिसके बारे में मैंने आपको बताया उसके थ्रू आप यहाँ पे ओपन करके भी जो ड्रॉइड बॉट है उसको आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो ये कुछ आपको यहाँ पे उसके फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद में गाइज यहाँ पे अगर इन्वेंटरी की बात करूँ तो आप देख सकते हैं गाइज अगर आप यहाँ पे इन्वेंटरी में आपको क्या क्या मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपका जो जी यहाँ पे ड्रॉइड बॉट वगैरह होगा वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और वैसे ही आपके जो पेंडो बॉक्सेस अवेलेबल होंगे वो पूरा आप यहाँ पे इन्वेंटरी में आप चेकआउट कर पाओगे। उसके बाद में गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप चाहो तो उसको स्टेक कर सकते हो, आप चाहो तो उसको अपग्रेड कर सकते हैं और अगर आप चाहो तो उसको यहाँ पे सेल भी कर सकते हैं। तो ये पूरा चीज़ आपको यहाँ पे इन्वेंटरी में देखने के लिए मिल जाएगा। उसके अलावा गाइज यहाँ पे अगर पेंडो मार्केट की बात करूँ तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये बेसिकली उनका एनएफटी मार्केट प्लेस है जिसका नाम है पेंडो मार्केट। तो यहाँ पे गाइज बेसिकली आप उनकी जो एनएफटी वगैरह है उनकी यानी कि ड्रॉइड बॉट्स है उसको आप यहाँ पे बाय और सेल वगैरह कर सकते हैं।
और उसके अलावा गाइज यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका जैकपॉट देखने के लिए मिल जाता है। तो ये जो जैकपॉट है उसको यहाँ पे फंड कैसे मिलेगा तो वो पूरा आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सबसे पहला है वो है ten percent of P S R total supply, यानी कि गाइज यहाँ पे जो पी एस आर टोकन है उसका जो टोटल सप्लाई है उसका टेन परसेंट यहाँ पे with two years lightning vesting schedule उसको यहाँ पे डाल दिया जाएगा जैकपॉट फंड के अंदर। उसके अलावा गाइज यहाँ पे जितनी भी स्वैप फी ये लोग कलेक्ट करेंगे उसका ट्वेंटी परसेंट जाएगा जैकपॉट फंड के अंदर। और उसके अलावा गाइज यहाँ पे जो ट्रेडिंग कमीशन होगा होता है फ्रॉम पेंडो मार्केट, उस वो भी यहाँ पे जाएगा ट्वेंटी परसेंट जैकपॉट फंड के अंदर। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे जो जैकपॉट फंड है उसको यहाँ पे फंडिंग मिलेगी और यहाँ पे जो फंड है वो जैकपॉट के अंदर एवरी हवरली बेसिस को यहाँ पे ऐड किया जाएगा। और उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर जैकपॉट प्राइजेस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा माइनर जैकपॉट और मेगा जैकपॉट। और उसके अलावा गाइज यहाँ पे आप कैसे जैकपॉट में पार्टिसिपेट वगैरह कर पाओगे वो सभी चीज़ यहाँ पे आपको धीरे धीरे देखने के लिए मिल जाती है। उसके अलावा गाइज यहाँ पे आपको उनका रेफरल प्रोग्राम भी मिल जाता है, तो रेफरल प्रोग्राम जो है वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको यहाँ पे सभी फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आप चाहो तो ये डॉक्यूमेंट वाला पेज आप यहाँ पे ज़रूर चेक कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे पूरी डिटेल मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं गाइज यही चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। पर ये सभी चीज़ लाइव होगी जब यहाँ पे जो उनका टोकन है वो यहाँ पे एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट हो जाएगा और उसके बाद में आप यहाँ पे इन सभी में पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो अब मैं गाइज आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको कैसे जो उनका पेंडो ड्रॉप है यहाँ पे, यानी कि जैसे कि आप फ्री में कैसे उनके पी एस आर टोकन को बाय कर सकते हैं, तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है गो टू पेंडो ड्रॉप के ऊपर और उसके बाद में आप यहाँ पे रिडायरेक्ट कर दिए जाओगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे total air drop collection allocation कितना है तो वो है one fifty thousand P S R token और टोटल स्लॉट कितने हैं तो वो है फाइव थाउजेंड और स्लॉट्स कितने क्लेम हुए हैं तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं थ्री पॉइंट थर्टी एट परसेंट। तो आप चाहो तो ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पी एस आर का एयर ड्रॉप होने वाला है आपके वॉलेट के अंदर वो होने वाला है थ्री मई 2022 को। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पेंडोरा लॉन्च है यानी कि वो लोग ऐड लिक्विडिटी करेंगे एक्सचेंज इसके अंदर, वो करेंगे फिफ्थ ऑफ मई को। यानी कि गाइस उसके बाद में आप अगर चाहो तो टोकन को सेल भी कर सकते हैं। और यहाँ पे काउंटडाउन टाइमर आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो कि है अराउंड सिक्स डेज का। आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे आप कैसे पेंडो ड्रॉप में यहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको वॉलेट को कनेक्ट करना पड़ेगा और आपको ये किसी भी एक यहाँ पे जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसको यहाँ पे फुलफिल करना पड़ेगा। उनकी जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप चाहोगे तो यहाँ पे आपको उनका पेंडो ड्रॉप का यहाँ पे आपको एक सेपरेट मिल जाएगा और उसमें आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि यहाँ पे कौन एलिजिबल हो सकता है यहाँ पे क्लेम करने के लिए। तो आप देख सकते हैं anyone who traded और farmed on PancakeSwap with combined trading volume of at least five thousand USDT और total harvested farming rewards at a minimum of five kick within the snapshot period is qualified to participate in the Pando drop. तो यानी कि गाइस यहाँ पे जो उनकी जो इनकी जो क्राइटेरिया है वो बहुत ही सिंपल है और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एलिजिबल ट्रेडिंग पेयर है और ट्रेडिंग वॉल्यूम कैलकुलेशन है वो पूरा आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। आप यहाँ पे कई सारी पेयर जैसे कि U S D T, B N B, B U S D, B N B, वो बहुत सारी पेयर आपको मिल जाती है। उसमें आप यहाँ पे ट्रेड करके आप इजीली यहाँ पे आप रिवॉर्ड पूल में यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाओगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे पर स्लॉट आपको मिलेगा थर्टी पी एस आर टोकन। तो ये पूरा कुछ, और ये जो आपको मिलेगा वो first come first serve basis के ऊपर है। तो अगर आप चाहो तो जल्दी से इसके ऊपर आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उनका आपको यहाँ पे वीडियो भी मिल जाता है, तो अगर आप चाहो तो ये भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे अगर पेंडोरा प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे ये जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी ऑसम प्रोजेक्ट है। तो अगर आप चाहो तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप चाहो तो यहाँ पे उनके फ्री में आप पी एस आर टोकन को भी ले सकते हैं। और उसके अलावा जैसे ही ये टोकन लिस्ट होता है एक्सचेंज के ऊपर तो आप डायरेक्टली वहाँ से भी उसको बाय कर सकते हैं।